जय हिंद, नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सबका cadets point defence academy में। मैं आपका अपना दोस्त जितेंद्र। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि zero one two thousand twenty four का जो इंटेक रहा उसका रिजल्ट दिवाली से पहले घोषित किया। जी हाँ, एक खुशखबरी आपको दिवाली से पहले मिली और एक खुशखबरी आपको भैया दूज पर मिल गई। जी हाँ, मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि आपका पीएसएल लिस्ट जारी कर दिया गया है। पीएसएल क्या होता है? पीएसएल को बोलते हैं प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट। जी हाँ, ये ऐसा लिस्ट होता है जो आपका एक कट ऑफ क्राइटेरिया निकालने के बाद कितने बच्चे फिट हुए हैं और कौन बच्चा अनफिट हुआ है, वो पूरी डिटेल्स एक सूची में जारी करके ये लोग दे देते हैं, जिसमें जो बच्चा आपका मेडिकल इन हुआ है, जो बच्चा मेडिकल अनफिट हुआ है, या जो बच्चे ने डॉक्यूमेंट्स की डेट दी गई थी वो डॉक्यूमेंट्स उस समय तक नहीं दे पाया है, नहीं जमा कर पाया, तो उन बच्चों का भी एक दिया हुआ है कि भाई आपके डॉक्यूमेंट्स न जमा होने की वजह से बहुत सारी चीजें क्या होती हैं कि आपको उसके लिए होल्ड करके रख दिया गया, अनफिट कर दिया गया है। तो जो बच्चे पास हुए हैं उनका कट ऑफ क्या गया है, और या जो बच्चे बाहर हुए हैं तो लगभग कितने बच्चे इसमें से बाहर हुए हैं। इंडियन airforce, जी हाँ, इंडियन airforce प्रति प्रत्येक वर्ष साल में दो बार ये इस एग्जाम को कंडक्ट कराती है, जिसका नाम है airforce एक्स और वाई ग्रुप। जी हाँ, इसको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल के नाम से भी जानते हैं। ये कई चरणों में इस एग्जाम्स को कराया जाता है। पहला लिखित परीक्षा, लिखित परीक्षा जो कि आपका ऑनलाइन होता है। उसके बाद बच्चों ने फेज टू पास किया। फेज टू क्या होता है? जीडी एसआरटी होता था, एसआरटी हटा दिया गया। ग्रुप डिस्कशन हुआ बच्चों का, मेडिकल आपका पीएफटी हुआ, फिजिकल फिटनेस टेस्ट हुआ, जिसमें रेस निकालना है 1600 मीटर और उसमें आपका पुशअप, सिटअप और स्क्वाट्स हो जाता है, <clears throat> ठीक है, और जीडी हो गया। उसके अगले पड़ाव पर बच्चे ने क्या पास किया? मेडिकल पास किया। मेडिकल इन होने के बाद अब बच्चे का क्या आ गया? पीएसएल आ गया। पीएसएल को प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट बोलते हैं। और cadets point defence academy ने हमेशा की तरह आज भाई आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का प्रेम ऐसे ही बना रहे, हमेशा आशीर्वाद है बड़ों का कि cadets point defence academy का जो एक परचम है वो हमेशा मेंटेन रहता है रिजल्ट को लेकर, और हम हमेशा बेहतर से बेहतर आपको दिखाते चले आते हैं। तो चलिए प्यारे बच्चों, जैसा कि मैं आपको बताऊं कि airforce एक्स और वाई ग्रुप का जो कट ऑफ गया था पीएसएल का, वो कितना गया है और क्या गया है। तो चलिए शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो बने रहेंगे प्रॉपर वीडियो में मेरे बच्चे। हेलो,
हेलो।
हाँ बेटा, जितेंद्र सर बोल रहे हैं, नमस्ते। ये कह रहे हैं क्या नाम लिखते हैं आप अपना?
सर कृष्ण कुमार सिंह सर फोटो भी है हमारी।
अच्छा, फोटो है, आपने फोटो भेजा नहीं है एक्चुअली हमको लगता है तो।
सर भेजे थे एक बार पहले जब हुआ था फेज टू क्लियर तब भी भेजे थे आपके पास।
अच्छा अच्छा, तो पहले भेजा तो कृष्ण कुमार सिंह लिखते हैं।
Yes
एक्स ग्रुप में हुआ है, वाई ग्रुप में?
yes
एक्स ग्रुप में हुआ है। एक मिनट सर्च करो थोड़ा सा। K R I S H N A Krishna Kumar Singh.
yes
Okay, तो कृष्ण कुमार लिखते हैं केवल कि कृष्णा पूरा नाम लिखते हैं?
Singh sir.
हाँ,
Sir कुमार सिंह।
कृष्ण कुमार सिंह लिखते हैं, ठीक है। मतलब आपका पच्चीस सौ पंद्रह रैंक का ही है ना?
यस सर sir वो अनफिट हटा के अठारह सौ करीब रैंक है सत्रह सौ कुछ रैंक है।
हाँ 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 फिट है आप। दो ग्यारह। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया।
सर क्लियर हो जाएगा ना एनरोलमेंट में?
आराम से हो जाएगा बेटा, आराम से हो जाएगा। हाँ ठीक है बेटा, चलो बहुत बहुत बधाई आपको। ठीक, हाँ भेज दीजिए, डिटेल्स भेज दीजिए।
फ़ोटो भेज दें क्या आपके पास? ठीक ठीक।
ठीक बेटा। हाँ तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें प्रॉपर जो डिटेल्स है कृष्ण कुमार सिंह के नाम से, और इनकी रैंक यहाँ पर है 2515, लेकिन ये 2515 फिट और अनफिट मिला के है। देखिए इसमें जिसका फिट है, अनफिट इन अब्सेंटिया जो नहीं गया है, या फिर जिसका डॉक्यूमेंट्स में डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं हुआ, कुछ बच्चे नहीं गए होंगे, तो ये क्या हुआ, तो उन बच्चे सब फिट और अनफिट मिला के 2515 गए, ऐसा तो इनका सत्रह उत्रह सौ लमसम जा रहा है। तो ये पूरा सिक्योर है पूरी तरीके से कि इनका सिलेक्शन तो श्योर है, हो जाएगा। तो इस तरह बहुत बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। और इसके बाद, इसके अलावा अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर देखो कि अगर मैं व्हाट्सएप ही खोलता हूं और यहाँ पर देखता हूं कि भाई और जो बच्चे हैं, यहाँ पर देखता हूं कि आदित्य कुमार सिंह, ये आदित्य नारायण यादव। अब आदित्य नारायण यादव का भी अगर हम रिजल्ट सर्च करते हैं तो आदित्य नारायण, आदित्य नारायण ये आ गए। तो इनकी टोटल रैंक कितनी गई है, बीस नौ दो हजार चार है इनका। कितना है, बीस नौ दो हजार चार। तो एक बार इनका डेट, इनका डेट ऑफ बर्थ मैच करा लेते हैं यहाँ पर। बीस नौ दो हजार चार इन्होंने लिखा है, एकदम सही रिजल्ट है इनका कि बीस नौ दो हजार चार में इनका अदर देन साइंस सब्जेक्ट है आदित्य नारायण का। तो इनका भी सिलेक्शन आपका क्या हो गया मेरे बच्चे, इनका भी सिलेक्शन देखिए हो गया। तो ऐसे लगभग डेढ़ सौ बच्चे होंगे ऐसे ओवरऑल मिला के जो फिट हुए हैं, अनफिट को छोड़कर जो फिट हुए हैं फाइनली पीएसएल में, प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट में, और वो अच्छे रैंक स्कोर कर रहे हैं। अब इन बच्चा, ये बच्चे एकदम पूरी तरह से सिक्योर है, आप एकदम निश्चिंत रहिए कि आपका सिलेक्शन होना ही होना है। ये मत सोचो कि एनरोलमेंट लिस्ट में अब क्या होगा क्या नहीं, जो है अब फाइनल, अब आप मान के चलो कि अब आप फाइनल लिस्ट पे बने हुए प्रॉपर तरीके से। एक्स ग्रुप का जो कट ऑफ रहा है यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह देखो एक्स ग्रुप का यहाँ पर जो ओवरऑल कट ऑफ गया मेरे बच्चे, वो आप देखो कितना गया है यहाँ पर, ये ओवरऑल गया है बाईस दशमलव चार तीन। तो पहले कितना था कट ऑफ, बाईस था, ट्वेंटी टू एक्स ग्रुप का कट ऑफ था। उसके बाद बाद कितना लेकर गया, twenty two point four three two four seven, कितना कट ऑफ गया, साढ़े कहा जाए तो बाईस नंबर गया, तो बाईस दशमलव फोर थ्री टू फोर सेवन आपका इतना गया। अब जब मैं वाई ग्रुप की बात कर लेता हूं, वाई ग्रुप का गया है यहाँ पर चौंतीस दशमलव नौ तीन, कितना गया है मेरे बच्चे, चौंतीस दशमलव नौ तीन आपका टोटल गया है। तो साढ़े तैंतीस नंबर से मिला के कितना गया, चौंतीस दशमलव नौ तीन टोटल ओवरऑल आपका कट ऑफ गया वाई ग्रुप का। किसका गया मेरे बच्चे, वाई ग्रुप का ओवरऑल कट ऑफ कितना गया, ये गया। तो ये आपको ध्यान देना है कि एक्स ग्रुप में भी थोड़ा सा बढ़ा और वाई ग्रुप में भी थोड़ा सा बढ़ा, तो एकदम सिक्योर रहे आप लोग कि जो बच्चे हुए हैं, जिन बच्चों का हो गया है, अब वो पूरी तरह से एकदम निश्चिंत रहे। यहाँ पर क्या लिखा, अच्छा दूसरा एक इंस्ट्रक्शंस दिया गया है कि आपके एनरोलमेंट लिस्ट का, थोड़ा सा मैं उसके बारे में जिक्र कर दे रहा हूं। तो आपका जो यहाँ पर enrolment list will be tentatively published on the twenty fourth eleven two thousand twenty three, चौबीस नवंबर को आपका एनरोलमेंट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा इंडियन airforce की वेबसाइट पर, Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर जाकर आप अपने वेबसाइट पर सी एस बी के पोर्टल पर आप जा सकते हैं। चौबीस ग्यारह दो हजार तेईस की डेट को आपका एनरोलमेंट जारी हो जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन शुरू हो जाएगा। लगभग चीजें तो हो ही चुकी हैं आप लोगों का, ठीक है। कितने बच्चे पास हुए हैं, कितने फेल हुए हैं, प्रॉपर तरीके से दिया गया है मेरे बच्चे। तो फिट और अनफिट मिलाकर जो हम अगर वाई ग्रुप की बात करते हैं, ओवर ओवरऑल देखो फिट और अनफिट मिलाकर चार हजार निन्यानवे, फोर थाउजेंड नाइनटी नाइन कैडेट्स आपके सिलेक्ट और अनसेलेक्ट में टोटल जो बच्चे थे उसमें से जो बच्चे फिट हुए हैं, जो बच्चे अनफिट हुए हैं, सब मिलाकर चार हजार निन्यानवे बच्चे आपका इसमें से गए हैं। और यहाँ पर अगर आप एक्स ग्रुप में देखेंगे मेरे प्यारे बच्चे, तो एक्स ग्रुप में भी आप देख लो ओवरऑल जो कट ऑफ, जो टोटल बच्चे फिट और अनफिट मिला के गए हैं वो कितने हो गए हैं आपके, वो भी दिखाता हूँ आपको। ओवरऑल चार हजार छह सौ इक्यावन, देखिए सर्किल में चार हजार छह सौ इक्यावन है वहां और चार हजार निन्यानवे वहां। टोटल लगभग आठ हजार बच्चे जो मैंने आपको बताया था कि एकदम करेक्ट बताया था मैंने, टोटल बच्चे आपके लगभग इतने हैं। और विश्वास ना हो तो आप जाकर प्रीवियस वाले वीडियो में देखना, आठ हजार से लेकर पचासी सौ बच्चे, मैंने एक क्राइटेरिया बताया था कि लगभग इतने बच्चे सेलेक्ट हुए थे। और आप सबने यही कहा था कि नहीं सर ऐसा कैसे हो सकता है, लोग ये बता रहे हैं, लोग बता रहे हैं। मैंने एकदम एग्जैक्ट डेटा आपके सामने ओपन करके रखा था कि फिट और अनफिट मिला के लगभग इतने बच्चे टोटल हो रहे हैं, और वही सिचुएशन आया, टोटल चार हजार ये और चार हजार वो, लगभग पचासी छियासी सौ बच्चे, सत्तासी सौ बच्चे, हमने कितना अट्ठासी सौ तक गया था। तो आप जाइएगा देखिएगा, लगभग वही डेटा आपके सामने एकदम एग्जैक्ट आया है। यहाँ लिखा है कि their provisional selection list list is displayed as per the merit position of the candidates and it includes more number of candidates than the actual vacancy to, to cater for the deficiencies that may arise on the on the day of enrollment due to the absenteeism, medical unfitness and the unwillingness etc. कुछ बच्चे बीमार थे, कुछ बच्चे पहुंच नहीं पाए, कुछ अनफिट थे, कुछ मेडिकल अनफिट थे, कुछ एब्सेंट थे, कुछ का डॉक्यूमेंट्स नहीं सबमिट हो पाया। तो इन सबको मिलाकर जो सारे बच्चे वहां पर गए उन सबको मिलाकर लिस्ट आपकी जारी कर दी गई है, ठीक है। It's whose names appear in the provisional selection list are not guaranteed enrolment, ठीक है।
जो है या नहीं है उनका गारंटी नहीं कि एनरोलमेंट लिस्ट में नाम आएगा ही। अब ये तो डिपेंड करता है बेटा, देखो अब ये डिपेंड किस पे करता है कि अवेलेबिलिटी ऑफ द वैकेंसीज, जितनी टोटल वैकेंसी है उसके ऊपर अब कट ऑफ लेकर फाइनल लिस्ट जारी करेगा। मेडिकल फिटनेस के ऊपर है, not exceeding the upper age limit, आपका 21 साल से अगर ज्यादा आपकी एज हो चुकी है, ठीक है, तो on the date of enrolment, जो भी डेट ऑफ एनरोलमेंट लिस्ट था तो उसके बाद वो नहीं लिया जाएगा। वैलिडिटी ऑफ द पीएसएल की वैलिडिटी है, ठीक है, तो ये सारी चीजें यहाँ पर दिया गया। Candidates can apply for the selection any number of the time if if they meet request qualifications with the pass percentile, ठीक है, जो भी समस्याएं हैं आप उसके लिए आप अपना बात कर सकते हैं, मिल सकते हैं, या किसी अन्य क्वेरी के लिए certificate subject of the verification होना है आपको, 17/11/2023 से भरा जाएगा। कैंडिडेट्स विल बी कैंसिल्ड, तो उसमें दिया गया प्रॉपर, इसको पढ़ लेंगे। कोई भी डाउट होता है किसी भी प्रकार का तो एक बार आप हमसे कंसल्ट कर लेंगे, या हमारा टोल फ्री नंबर है Cadets Point Defence Academy का, आप सबके पास होगा, लगभग पूरे भारत में बच्चों के पास कैडेट्स पॉइंट का नंबर है, और कंटिन्यूअस जो भी प्रॉब्लम्स होती है वो कंटिन्यूअस फोन करते रहते हैं। चौरानवे पंद्रह चालीस चौबीस बाईस, nine four one five four zero two four double two पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं मेरे बच्चे, और हम आपको प्रॉपर तरीके से आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो आपको बता दें कि इंडियन airforce ने जो अभी दीपावली से पहले अपना फेज वन का रिजल्ट घोषित किया है, उसके बाद फेज टू होना है, उसके लिए 19 तारीख तक ओवरऑल एडमिशन चलने हैं मेरे बच्चे। उसके बाद एडमिशन आपका क्लोज हो जाएगा, तो एकदम आपको तैयार रहना और जल्द से जल्द Cadets Point Defence Academy आपको ज्वाइन करना है। मिलेंगे तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।